हाँ जी, कैसे हैं आप लोग? मैं मनोज कुमार बंसल आज एक छोटी सी कहानी आपके सामने लेकर आया हूँ। तो जैसा कि आपके टीचर्स आपको लगातार बोलते रहते हैं कि ये डिफिकल्ट है, ये इजी है, ये डिफिकल्ट है, जबकि आप अपनी तरफ से उस पर कोई एफर्ट्स नहीं कर रहे, बस टीचर की सुनी सुनाई बात पर आप विश्वास कर रहे हैं। तो एक रशियन साइकोलॉजिस्ट एक एक्सपेरिमेंट कर रहा था, उस पर ओशो की बुक से एक छोटी सी कहानी है, सुनिएगा और गौर कीजिएगा क्या चीजों में फर्क आता है। एक मनोवैज्ञानिक रूस में एक छोटा सा प्रयोग कर रहा था। वह इस बात को पता लगाना चाहता था क्या कोई बात कठिन और कठिन और कठिन दोहराने से, रिपीट करने से क्या सच में कठिन हो जाती है। विश्वविद्यालय की, यूनिवर्सिटी की गणित की कक्षा तीस विद्यार्थियों पर उसने एक प्रयोग किया, तीस व्यक्तियों पर उसने एक प्रयोग किया। पंद्रह विद्यार्थियों को एक कमरे में ले गया, पंद्रह को दूसरे कमरे में ले गया। एक ही कक्षा के विद्यार्थी, एक ही बुद्धि के, एक ही बुद्धिमत्ता के, इंटेलेक्चुअल लेवल भी सेम था। पहले पंद्रह विद्यार्थियों के सामने एक तख्ते पर उसने गणित का एक सवाल लिखा और लिखकर कहा कि यह सवाल मैं आशा नहीं करता कि तुमसे कोई भी हल कर सकेगा, मुझे नहीं लगता तुम में से कोई इसको सोल्व कर पाएगा, लेकिन फिर भी मैं लिख देता हूं और टाइम तुम्हें मैं दे देता हूं। यह बहुत कठिन है, it's very difficult question, आप इसको सोल्व नहीं कर पाएंगे। यह इतना कठिन है कि कोई भी हल ना कर सकेगा, ये बहुत ही कठिन है। मुश्किल से इस जमीन पर, वो पूरे यूनिवर्स में कह रहा है कि दस पांच लोग ही इसको सोल्व कर पाते हैं, वो भी अच्छे मैथमेटिशियन हैं, गणितज्ञ हैं जो इसको सोल्व कर पाए हैं, जो इसे सोल्व कर पाए हैं। तुम्हारी कोई सामर्थ्य नहीं है, मुझे नहीं लगता तुम सोल्व कर पाओगे, लेकिन तुम पूछोगे फिर तुम्हें हल करने को दिया क्यों जा रहा है, फिर आप हमें क्यों दे रहे हो जब पांच छह अच्छे मैथमेटिशियन इसको सोल्व कर पाएंगे। तो ये इसलिए दिया जा रहा है कि हम इस बात का पता लगाना चाहते हैं कि इस यूनिवर्सिटी में, इस कक्षा के इस पर्टिकुलर सेक्शन में कोई बच्चा ऐसा है जो उन पांच छह मैथमेटिशियन जैसा बन सकता है, एक डेढ़ कदम भी उस तरफ चल सकता है। हम सिर्फ आपका इंटेलेक्ट लेवल चेक करना चाहते हैं, क्या पता आप में भी वो लेवल हो, लेकिन क्वेश्चन वेरी डिफिकल्ट है। अब देखिए, कोशिश करो, शायद एक आध व्यक्ति इसको सोल्व कर पाए। सवाल बहुत कठिन है, आशा कोई भी नहीं है। तुमसे बड़ी क्लास के विद्यार्थी भी असफल हो गए। तुम मान लो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के हो और हमने ग्रेजुएशन लेवल के बच्चों को दिया जिनका स्ट्रीम ही मैथमेटिक्स था, वो भी सोल्व नहीं कर पाए। लेकिन शायद होप है आप ट्राई कर लें। उन विद्यार्थियों ने जब यह बात सुनी तो उनके हाथ पैर ढीले पड़ गए। सुन, उनके प्राणों में जो ऊर्जा उस सवाल को सोल्व करने के लिए जो एनर्जी उनके दिमाग में, उनके ब्लड में आनी चाहिए थी, वह सो गई। आपको पहले ही एक माहौल बना दिया गया है जो शक्ति जगती और चुनौती को स्वीकार करती, उसने पहले ही स्वीकार कर लिया कि हल नहीं हो सकता। जो बात हल नहीं हो सकती, फिर प्राण उसे संघर्ष लेना बंद कर देते हैं। आपके अंदर जो चेतना है, जो कॉन्शियस लेवल है, वो उससे फाइट करना ही बंद कर देता है। वो लड़ता ही नहीं उसके साथ में। वे सवाल को मुर्दा, उदास, सुस्त हाथों से सोल्व करने शुरू हो गए। पहले ही निश्चय हो चुका था कि सवाल हल नहीं होगा, पहले से ही परिणाम जाहिर है, उसका रिजल्ट पहले ही डिक्लेयर्ड है कि असफलता होनी है। माहौल ही ऐसा बनाया गया। और जब पहले ही असफलता हो तो क्या सफलता की दिशा में आपके कदमों में प्राण हो सकते हैं, आपके स्टेप्स में ताकत हो सकती है, गति हो सकती है, शक्ति हो सकती है? वे सवाल को हल करने में लग गए, जानते हुए कि सवाल हल नहीं होगा, लेकिन ठीक है, कोशिश करो। और वह मनोवैज्ञानिक दूसरे पंद्रह विद्यार्थियों के पास गया। Now this experiment in the second class, अगले पंद्रह बच्चे जो तीस के सेक्शन के दो दो पार्ट हुए थे, तख्ते पर उसने वही सवाल लिख दिया और उस विद्यार्थियों से कहा, सवाल बहुत सरल है, यह इतना सरल है कि तुमसे नीचे की कक्षाओं के विद्यार्थी भी इसे पूरा हल कर पा रहे हैं, लेकिन तुम पूछोगे फिर हमें सवाल क्यों दिया जा रहा है? सेम माहौल बनाया उसने, लेकिन एक जगह कठिन कठिन कठिन, दूसरी जगह सरल सरल सरल। जब इतना सरल है, उसने कहा कि मैं कोई शोध कार्य कर रहा हूं और पता लगाना चाहता हूं क्या इस ऊंची क्लास में एक आध भी ऐसा विद्यार्थी है जो इस सवाल को हल ना कर सके। तुम तो हाई लेवल के बच्चे हो, हो सकता है इसमें से कोई थोड़ा सा इंटेलेक्ट लेवल में कमजोर रह गया हो, नहीं सोच पाए। हम उस विद्यार्थी को पता लगा रहे हैं, क्या हमारी कक्षाओं को पार करके ऐसे विद्यार्थी भी आ जाते हैं जितना सरल सवाल सोल्व ना कर पाए? कोई भी नहीं असफल होगा, मुझे नहीं लगता, लेकिन ठीक है, ट्रायल मार लेते हैं। तुमसे नीची कक्षाओं के विद्यार्थी भी सफल हो गए, पूरा सवाल हल कर लिया, सवाल बहुत सरल है। वे पंद्रह विद्यार्थी भी सवाल हल करने में लग गए, लेकिन उनकी हालत बहुत जुदा और भिन्न है, बिल्कुल डिफरेंट है। वे जानते हैं सवाल तो हल होगा, वे जानते हैं सवाल हल होना ही है, सवाल हल होना ही है। वे जानते हैं नीचे की कक्षाओं के विद्यार्थियों से सवाल सोल्व हो गया तो हम हार जाएंगे, पॉसिबल ही नहीं है। इतना सरल सवाल है। उनके प्राण की ऊर्जा जाग गई और वे आनंद से, प्रफुल्लता से सवाल हल करने में लग गए। सवाल वही है और घंटे भर बाद जब उन सवाल पूरा हो चुका तो पहली कक्षा में जहाँ कहा गया था कि सवाल कठिन है, कठिन है, कठिन है, केवल पंद्रह में से तीन विद्यार्थी उस प्रश्न को सोल्व कर पाए, बाकी बारह विद्यार्थी अनसक्सेसफुल, असफल हो गए। और दूसरी कक्षा में जो जिसमें सरल बोला गया था, दूसरी कक्षा में एक विद्यार्थी असफल हुआ और चौदह विद्यार्थी सफल हो गए। एक्सपेरिमेंट था साइकोलॉजिकल लेवल पर। किसी को कहा जा रहा है डिफिकल्ट डिफिकल्ट, तो हम मान लेते हैं डिफिकल्ट, खुद भी तो किताब को उठाएं आप कम से कम। बुक नहीं उठेगी, सवाल हल नहीं होंगे, बुक एटलीस्ट आपको उठानी पड़ेगी। सवाल वही था, विद्यार्थी एक ही वर्ग के हैं, क्या हो गया? एक भाव दशा, एक वहां ऐसी परफॉर्मेंस का एक लेवल क्रिएट कर दिया गया, तुम कर पाओगे, तुम नहीं कर पाओगे, ये कठिन है, एक जगह सरल है। और जिस भाव दशा में हम कदम रखते हैं पहला वाला, उसी भाव दशा पर अंतिम कदम भी पूरा हो जाता है। तो समझ कर रखें, आपके लिए जेई का एग्जाम भी, आपके लिए नीट का एग्जाम भी है, लेकिन आपने अपने सबकॉन्शियस माइंड को समझाना है कि अगर हम अपने लेवल पर किताब उठाएंगे और एक्सपेरिमेंट्स करेंगे, प्रैक्टिकल्स करेंगे, उनको बार-बार क्वेश्चंस को सोल्व करके देखेंगे, उनके लॉजिक को समझेंगे, उनकी टेक्निक को समझेंगे, तो ये सब चीजें हम ही ने बनाई हैं, तो हमारे लिए तो ये काम आसान है, हम इसको कर पाएंगे। तो बढ़ते रहिए, देखते रहिए, सुनते रहिए, क्वेश्चंस को समझते रहिए, तो फिर आप सक्सेसफुल होंगे, आपको कोई नहीं रोक पाएगा। आदत बनानी पड़ेगी एक, और ये आदत अगर नहीं बनाई है तो मुझे लगता है फिर आपको इस तरफ अपने कंस्ट्रक्टिव स्टेप उठाने पड़ेंगे, तभी बात बनेगी। तो मैं मनोज कुमार बंसल, Chemistreewale Sir, अभी विदा लेता हूं, एक नई बात के साथ आपके पास वापस आऊंगा। तब तक के लिए thank you.